कि अधिक्ट क्लास 8 mathematics का chapter 6 square and square root यह को squares निकालने के तरीके अलग होते हैं square root निकालने के तरीके अलग होते हैं दोनों अलग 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 आप एक तो इनको mix मत करना है, हम एक चीज करके बिल्कुल detail में बढ़ेगे जिस बच्छे को कुछ भी नहीं पता इस chapter के बारे में उसको भी अराम से पूरा का पूरा chapter आग शमय आज़ागा है तो इस lecture को बिल्कुल miss मत करना, सारे के सारे basic concepts में इस lecture के अंदर आपको समझा द स्केर की स्केर करके अव हमेद तो इसी को हम बोलते है कि 4 क्या कर दो स्केर कर दो square का मतलब यह होता है कि 4 को 2 बार multiply कर दो कई बच्चे इसका गलत मतलब समझ लेते हैं कि 4 को 2 से multiply कर दो और answer कितना था 8 नहीं यह 4 का square नहीं कहला था 4 की power 2 का मतलब होता है 4 को 4 से ही multiply करना है कितनी बार 2 बार ठीक है तो अंसर कितना हैगा 16 ऐसी 5 का स्केर क्या होगा फिर 5 इंटू 5 याने की 25 अब हम आते हैं अपनी डेफिनेशन पे इस चैप्टर की पहली डेफिनेशन है और इसके उपर पेपर में जरूर कोशन पुछा जाता है और आज के बाद आपकी सारी कन्फिजन दूर हो जाएगी कि स्केर नंबर कौन से होते हैं आप एना 1 से लेके 25 या 26 तक कम से कम आपको स्केर याद होने चाहिए और मैं कहता हूं इतने स्केर अगर आपने याद कर लि करेंगे यानि कि 9 फिर करेंगे हम 4 का स्केर 4 x 4, 16, 5 का स्केर करेंगे 5 x 5, 25, 6 का स्केर करेंगे 6 x 6, 36, 7 का स्केर करो ऐसा ही 7 x 7, 49, और 8 का स्केर करेंगे ऐसा ही क्या है आपका 8 x 8, 64, अब मैं क्या करूंगा यह बीचवारी लाइन निन लिख रह으면 ठीक je सिदा ही लिख रहा हूँ मैं, 9 का स्केर आपको पता है, 9 into 9 कितना होता है, 81, 10 का स्केर करोगे कितना हैगा, 100, 11 का स्केर करोगे, 121, 12 का स्केर आप करोगे, 144, 13 का स्केर करोगे, 169, 14 का स्केर करोगे, 196, 15 का स्केर, 225, फिर 16 का होता है, 256, 17 का होता है, 289, और 18 का स्केर आपका ह होता है 324 19 का स्केर होता है 32 26ב एक सो वेक्ज तक तो सभी बच्चों کो स्केर याद होनी प्रभर ठीक है आपकी लिए चैबत फिर बहुत आसान होजिएगा 21 का स्केर होता है 441 का का स्केर होता है 484, 23 का स्केर होता है आपका 529, 24 का स्केर होता है 576, 25 का स्केर होता है 625, और 26 का स्केर यानि कि 26 को दो बार इसका अंसर आएगा 676, तो मैं कहता हूँ, यह स्केर 26 तक टिप्स पर याद कर लो कि कोई भी बीच में से भी आप से पूछ रहना कि 14 का स्केर कितना होता है तो आप तुरंत कह दो कितना 196, ठीक है यह 9th क्लास में 10th क्लास में 8 में 3 साल लगा था आपकी help करने वारे है, तो य जैसे 4 है, 3 का स्केर आया है कितना 9, 4 का स्केर कितना 16, क्योंकि इस टेबल से आपको अपने काफी सारे कोशन के अंसर मिलने वाले हैं, यह 64 इन सारे के सारे नंबर को आप सिरफ box के अंदर बंद कर लो, क्योंकि इन ही कोशन, इन ही के उपर जो है अब हम question करने वाले हैं, box लगा लो circle लगा लो round लगा लो इसके उपर ठीक है यह लगा दिए हमें अब जो यह number मैंने circle किये यह box के अंदर बंद के रहे हैं ये जितने भी number है इनको हम बोलते है», tamam UA 褂द, Okay square numbers क्या होते हैं його numbers या इनको हम दूसरे तरह से बोल सकते perfect square numbers इनको हम क्या बोलते हैं? perfect square numbers perfect square numbers तो अभी हमने चिन numbers को circle किया है कौन-कौन से बताः, 1 याद कैसे रखो ज़िए 1 का square 1 फिर 2 का square कितना होता है? 4 फिर 3 का square हुआह तरह से, 4 का square 5 का square फिर 6 का square ठीक है? इस तरह से 8 का square है फिर 9 का square 10 का square दोनों एक ही नाब है, और 15 का, फिर 16 का करेंगे, फिर 17 का करेंगे, फिर 18 का करेंगे, फिर 19 का करेंगे, फिर 20 का करेंगे, 21 का करेंगे, 22 का, फिर 23 का, फिर 24 का, 25 का, 26 का, यह यह इतने होते हैं, ऐसी 27 का, 28 का, यह जितने भी आते जाएंगे, यह क्या होंगे, आपके सारे perfect square स्केर नंबर होंगे लेकिन एक्जाम में जो आपका कोशन बनेगा ना वो बस 26 तक के स्केर पे ही बनता है यानि कि जो मैंने लिखे है ना इनके बीच में इनके अलावा मानलो है ना इनके बीच में आते हैं वो परफेक्ट स्केर नहीं कहलाते वो परफेक्ट स्केर नहीं कहलाते उनको हम परफेक्ट स्केर नहीं बोलेंगे perfect square सिरफ कौन से होते हैं, जो हमने उपर लिखे हैं, ठीक है, for example, आप मेरे को कुछ 5 से ऐसे number के example दो, जो perfect square नहीं है, आप अराम से बता दो कि 2 है, फिर 3 है, 4 तो है perfect square, फिर 5, 6, 7, 8, ठीक है, 9 को छोड़ दो, 10, 11, 12, 13, 14, 15, फिर 16 को छोड़ दो, ऐसे ही, infinite number of numbers ऐसे हैं, जो क कि क्या होते है, perfect square नहीं होते है, तो अब आपको confusion नहीं होनी चीए, कि perfect square number क्या होते है, और ऐसे number कौन से होते है, जो perfect square नहीं होते है, ठीक है, अराम से आप सीख लोगे, perfect square number और non perfect square number, इनको हम क्या बोलते है, non, non लगा दो, अके, non perfect square numbers बोलते हैं, इनको, जो हमने यहाँ लिखे हैं इनको हम क्या बोलेंगे Non Perfect wär नंबर तो everyone Warum क्लेर हो गया key perfect skape number क्या थे मैंने सारी आपको độ Tea बता दी अब हम करते हैं इसके अंदर second point second point अता है यूणिट digital in the square of a number लो किसी भी नंबर का हमस्केयर करते हैं जैसे हमने 2 का स्केर किया, कितना या 4, 12 का स्केर किया, कितना या 144, 13 का स्केर किया, कितना या 169, किसी भी नंबर का हम स्केर करेंगे, तो उसका जो अंसर आएगा, उसका यूनिट डिजित तो होगा ना कुछ ना कुछ, यूनिट डिजित का मतब यह पहले वाला डिजित ठीक है तो यह क्या क्या हो सकता है इसके रूल होते है और रटना नहीं है आपको आपको मैं पहले समझाओंगा फिर आप खुद इस वीडियो को देखोगे दो बार अपनी नोट बुक में लिखोगे ना आपको सब के सब या होते है इक हुआ है आपको देखो बार बार ऐसे लिखनी है मेरे को अच्छे से याद है लेकिनल पिछले पर लिखे तरहें यह स्कूर यह सक्वेर में दुबारा लिख रहूं क्यों ताकि आपको भी ऐसी जो है ना है विट पढ़ जैए अब मैं यह कहता हूं जो हमने इनक को क्या कर लो hardless circle कर लो या box से अंधर बंद कर तो यह rez último सब सिर्जित थी इसको बोलते वर्स बिजीट के उनको लाइवा हिनको आप क्या कज़ोña box के अंधर यह circle के बंद करो अब आप मेरे को बता सकते हो कि यह जह आपने नंबर ब्लू पैन से बोक्स में बंद करें हैं, यह कौन-कौन से नंबर है, सारे, यानि कि 0, देखो, डिजिट कितने होते हैं, mathematics में, digit, कोई बच्चा कहता है, एक से लेके 9 तक होते हैं, नहीं, 0 भी तो एक डिजिट होते हैं, क्योंकि 0 का भी तो हम यूज करते हैं, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और 9, यह टोटल कितने हैं, 10 डिजिट से हैं, क्योंकि एक से लेके 9 तक 9 होते हैं, और एक 0 भी आगया, टोटल 10 डिजिट्स आर देर, आज के बाद कोई आप से पूछरे ना कि मैस में, digit कितने होते हैं, तो आप कितने कहोगे, 10, क्योंकि जो भी आप नंबर बनाते हो ना, वो इनी 10 डिजिट्स में से किसी ने किसी का यूज़ करके बनाते हो, जैसे इंगलिस के अंदर अलफाबेट कितने होते हैं, 26 होते हैं, कोई भी आप वर्ड बनाते हो, उन 26 अलफाबेट से बाहर जाके नहीं बना सकते, वैसे ही, मैथेमेटिक्स में हम जितने भी न इन तक में कौन-कौन से डिजिट आगे, 0 आया क्या, आप कोगे जी, आया बिल्कुल, ठीक है, फिर 1 आया, 1 भी आया, फिर देखो, और कुछ 2 कहा है, 2 है नी, 3 का पे है, 3 भी नहीं है, 4 का पे है, यह ला 4 है, फिर 5 भी आया है, 6 आया है, 7 है क्या कहीं, इन में 7 नहीं है, 8, 8 नहीं है, 9 है, 9 है, ठीक है, तो मैं यह कहता हूँ, आप किनी भी नंबर का स्केर करोगे न, उसका जो यूनिट इजित होगा, वो या तो क्या आएगा, 0, या 1, या 4, या 5, या 6, या 9, इनके अलावा आ ही नहीं सकता, आप सोच रहोंगे, कि हमने तो बस 10 तक लिक के द 47 का स्केर कर लेना, 47 into 47, ठीक है, इसका जो यूनिट इजित आएगा, वो पता है कितना आएगा, वो 7 और 7 के मल्टिप्लाई क्या होती है, 49, 49 के लास्ट में क्या आता है, 9, तो इसका यूनिट इजित कितना आएगा, 9, मतलब कि इन में से ही कोई न कोई आएगा, इसके अल जाजेगी, of the square of, of the square of 123, of the square of 123, और ऐसा कोशन पेपर में पक्का पूचा जाते है, इसका मतलब पता है क्या है, कि आप 123 को square करोगे, यान कि 123 को क्या करोगे, दो बार मल्टिप्लाई करोगे, आपको पूरा अंसर नहीं बताना, बस आपको ये बताना है, इसके जो लास्ट इस 3 को और इस 3 को, दोनों unit digit को multiply करो, 3, 3 जा कितना होता है, 9, बस 9 ही इस question का आपका क्या है, answer है, इसका unit digit कितना होगा, 9 और यही तो आप से पुछा है, अब आप से ये पूच ले कोई, second question में बता रहा हूँ, कि 127 और इसका whole square करे, तो बता दो इसका unit digit कितना होगा, सिरफ unit digit बता हो, तो आप को होगे, 127 into 127, और मैंने क्या बताया, अभी आपको पूरे number को multiply नहीं करना, सिरफ इसके last last वाड़े digit को, 7, 7 जा कितना होता है, 49, 49 के भी last में कितना होता है, 9, तो 9 हमारा क्या होगा, इसका unit digit होगा, ठीक है, आप समझगे कि unit digit निकालना कोई मुश्किल बात नहीं है, कितना भी बड़ा आपको number दे दे, जैसे मालों यह कहते, 318 और 6 है, इसका square करो, और इसके अंदर बताओ unit digit क्या आएगा, सिरफ आप से unit digit पूछा जाएगा, ठीक है, बताओ कितना आएगा, 3186 into 3186, मैंने आपको क्या बताया अभी, पूरे number को multiply नहीं करना बस इसके last-last digit को, ठीक है, 6-6 जा कितना होता है, 36, तो 36 का unit digit कितना होता है, 6 होता है, और यह इस question का क्या है, अनसर ठीक है, तो आपको आसानी से समझा गया, लेकिन यह तो था कि आपको, यह मैंने बताया है, कि unit digit किसी number के square का क्या होगा, लेकिन मैं अब आपको एक तरीका और बताता हूँ, देखो, एक method यह है, बहुत important है, अगर यह चीज़ आप सीखते हो न, तो आगे पूरा chapter जब हम करेंगे, तो उसमें बहुत आसानी आपको होएगी, और बिल्कुल आसान है सीखना, मुस्किल नहीं है, कुछ भी चीज, ठीक है, जैसे किसी number का unit digit, अगर मा अगर मालो आपका last में कितना है, 2 है, या 8 है, तो last square का unit digit कितना हैगा, 4 आएगा, अगर 3 है, या फिर 7 है, तो आप खुदी देख लो, कोई रटा निया है, 3 या 7 है, तो कितना हैगा, 9 आएगा last में, 4 या फिर 6 है, तो देख लो, last में कितना है आपका, 6 आ रहे, और अगर यहाँ पर 5 है, तो unit digit पका क्या आएगा, 5 आएगा, ठीक है, यानि कि मैं यहाँ पर अब rule लिख देता हूँ आपके लिए, रूल क्या है, अगर किसी भी, अगर किसी भी number का unit digit, अगर किसी भी number का unit digit, क्या हो, तो हम बता सकते हैं, बता सकते हैं कि उसके square का unit digit क्या होगा, मैं आपसे बस ये पूछना चाहता हूँ, मैं कहता हूँ, अगर मानलो ये number है, ये क्या है, नमबर है, और ये number का क्या है, unit digit मैंने लिख दिया, और यहाँ पर मैं आपसे लिखूँगा, Unit digit of the square of this number इस नंबर का जब हम क्या करेंगे square करेंगे उसका unit digit क्या होगा मैं यह तो table जो है ने यह table बना रहा हूँ मैं लेक्न 2 column मनाती है मैं कहता हूँ एक number ऐसा है जिसका unit digit यहाँ वन है यहां कितना है nine है तो इसका जब आप square करोगे तो उसका unit digit कितना हैगा 1, क्योंकि देखो, 1 into 1, 1 होता है, 9, 9 जा 81 होता है, 81 के last में कितना आता है 1, फिर मैं कहता हूँ, इसको एक-एक बढ़ाते जाओ, 1 के बाद कितना हैगा 2, 2 के बाद 3, 3 के बाद 4, 4 के बाद 5, और इसको एक-एक तम करते जाओ, नाइन से पहले 8, फिर 7, फिर 6, आजा 5, 5 तो रिखे थिया हमने ठीखा, 5 को डबल नी अटिकेंगे, अब बताओ, 2 और 8 होगा, 2 तू जा कितना होता है, 4 और 8 जा कितना होता है, 64, last में कितना रहा है, 4, तो आपको कोई भी परिशानी नहीं आएगी इस तरह से इस कुंसेप्ट को समझने में तो यह था आपना पूरा यूनिट डिजिट का फंडा किसी भी नंबर का हमें अगर यूनिट डिजिट बताना हो स्केर का तो हम आसानी से बता सकते हैं अब देखो अपना नेक्स्ट कोंसेप्ट इस के अंदर अब इसमें है स्केर ओफ इवन एंड ओर नंबर इस कोंसेप्ट में बच्चे जो है ना ज्यादा तर हमेशा ही कन्फ्यूज रहते हैं पेपर में जो नंबर होते हैं उनमें आदे नंबर क्या होते हैं आपके इवन और आदे नंबर क्या होते हैं ओड इवन जैसे 2 से स्टार्ट होएंगे 2,4,6,8,10,12 ये इवन होते हैं ओड कौन से होते हैं 1,3,5,7,9,11,13,15,17 है न ये ओड होते हैं अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप एना किसी भी even number का square करो आप कहोगे साथ 2 का square कर ले 2 का square करो 4 4 का square कर लो 16 6 का even number का square कर रहा हूं 36 8 का square करो कितना आएगा 64 10 का square करो कितना आएगा 100 12 का square करो कितना आएगा 144 मैं कहता हूं कितने भी बड़े number का square कर लो ऐसे कोई फरक नीपड़ता अब ऐसे ही मैं ओड़ वाले के स्क्राइब कर रहा हूं वन का स्क्राइब करेंगे वन एब रही का स्क्राइब करेंगे नाइब इस तरह से आएँगे अब आप एक चीज देखो, observe करो, यहाँ पे ध्यान से देखो, यह सारे के सारे नमबर क्या है, even है न, यह सारे के सारे नमबर क्या है, even, और यह सारे के सारे नमबर क्या है, odd, जब हमने इन सभी नमबर का, यानि कि even नमबर का square किया, तो जो answer है न आपका, यह answer क्या रहे, even है या ओड है, इवन ओड की पहचान कैसे होती है, अगर इसका यूनिट डिजिट, अगर क्या हो, इवन हो, मतलब कि 0, 2, 4, 6 या 8 हो, तो नमबर क्या होता है, इवन, बता दो, यह सारे के सारे नमबर क्या है, आपको इवन नहीं दिख रहे, कोई, इन में से ओड है, इन में से, इवन नमबर से, कहने का मतलब यह है, अगर आप किसी इवन नमबर का स्केर करोगे आ, उसका जू अंसर आएगा स्केर का, वो भी हमेसा क्या आएगा, इबन भी आएगा, ऐसे आ आपको होगे सर, कह यह बात ओड के लिए भी ट्रु है, आप खुद देख लो, मेरे बताने क सारे क्या है बताऊ, ओड नमबर्श है, तो समझगे, असानि से बात, कि even number का square करेंगे, तो उसका answerSpare even आएगा, ओड नमबर का square करेंगे, तो उसका answer क्या आएगा, ओड आएगा बस इतनी सी बात है, थिक और रूल लिख लो अपनी देखे में, rule क्या होता है यह सारी की सारी जो बाते लिख्वा रहा हो ना यह सारे जैसे यह चीज़े मैंने लिख्वाई है यह note down कर लेना ठीक है ताकि आप जब revision करो तो आपको आसानी हो rule क्या होता है square of an even number square of an even number is always even हीं हिंदी में लिखना चाते है तो हिंदी में लिख लो even number का square हमेशा even होता है even number का square हमेशہ even होता है for example 8 का square कितना होता है 64 10 का square 100 14 का square 196 और यह सारे के सारे number क्या है बताओ यह even है हमने even number का square तो उसका answer जो आया वो भी क्या आया even आया दूसरा rule क्या है 2nd number का square square of N और नमबर इस साफसे बगी करacy . बडरिम्पाइब का स्वेर 오र्ण ओर अट्रिम्पाइब का स्वेर टान्स का सुल jeनिंर और नमबर बड़ं है इसका स्वेर कितना Inspire 289 एकी सेineaब की से स्वेर का 6 441 ये भी क्या ہے एक Ode है तो OdeNoRe के हमने square किये तो ये सारे के सारे क्या है बताऊ Ode numbr आये तो ये आपकी definition है even number का square even होएगा old number का square हमेशा old होएगा ये मीरी बात आप याद रखना ठीक है सारे example देक्षे मैंने आपको लिख लिखके सारी बाते कलियर करती है अब इसमें next question देखो next concept है यह यह सारे के सारे concept डा देना ठीक है concept number one concept number two इस तरह से फिर कहता है number of zeros in the square of a natural number in the square of a natural number देखो मैं आपको एक चीज बताता हूं जैसे 10 का स्करोगी अप्डिक हंड्र का स्केष एक या आप 40 प्र हो क्या और 14 भार 10 owe I think a積 का अगर आप स्केर करते हो तो मैं आपको बढ़ता हूँ कि उनका स्केर का मतलब क्या होता Mercury कि यह कि घर हो हिर offered कि लास्ट अब को ये बात सिखाई होगी कि जब भी नंबर्स के लास्ट में 0 आजे ले ऊद को एक बार छोड तो आप सिर 100 into 100 तो कितना आएगा यह 10,000 आएगा 40 का स्क्वेर करोगे देखो 40 into 40 अभी मैंने क्या बताया सिरफ आप क्या करो 4 4 जा 16 0 कितनी 1 2 1 2 अब 30 into 30 3 3 जा कितना होता है 9 0 कितनी 1 2 50 into 50 करोगे तो 5 5 जा कितना होता है 25 और 0 कितनी लगाओगे 1 2 लगा दी फिर उसके बाद 1 2 मैं और ए 50 यह दिख लो 25 अंडर्ड लिख लो ठीक है इसका क्या मतलब होता है इसका स्केर क्या होगा बताओ 2500 into 2500 आप सोचे लोगे कि इतने बड़े नंबर का स्केर कैसे निका दे मैं कहता हूं घबराओ मत आप 0 को भूल जाओ सिरफ 25 into 25 बताओ 25 into 25 यानिकी 25 का स्केर मैंने बताया थ आता हूं कि इस नंबर के अंदर देखो 0 कितनी थी एक जब हमने इसका स्केर किया तो 0 कितनी आई तो यहां पे 0 कितनी थी तो इसका स्केर किया तो 0 कितनी आई चार फोर आई ठीक है यहां पे एक एक और एक तीनों में एक 0 है स्केर किया हमने जब तीनों का उसके अंसर में कितनी 0 यहाँ पे कितनी 0 जिलो है तो square किया तो उसके अंसर में कितनी 0 है 4 ठीक है क्या result निकला आप जो number of 0 हो जाती है न स्केर के अंदर वो डबल हो जाती है न एक की 2 2 की 4 अगर तीन होगी तो कितनी होगी आपकी तीन दूनी 6, 6 होएगी, जैसे आप करके देख लो, आप करो जैसे 2,000 का स्केर करो, तो 2,000 की 2,000 से मल्टिप्लाई करो, देखो 2, 2 जा कितना होता है, 4, 0 कितनी आएगी, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो देखो 3 का डबल 6 होगया, ठीक है, तो मैं आपको यही बताना चाहता हूँ, कि 0s जो होती है, number of 0s वो दबल हो जाती है, ठीक है, यानि कि, if a number has, if a number has, मैं लिख रहा हूँ, example के दिए, ठीक है, if a number has 2 0s, then its square, जो हम इस number का फिर क्या करेंगे, square करेंगे, its square will have, will have 2 into 2, यानि कि 4 0s, ठीक है, मैं second example देता हूँ आपको, if a number has 3 0s, अगर किसी number में 3 0 है, देखो, जैसे इसमें थी है, then its square will have, इसके square में कितनी 0 होगी, अब आप खुद बताओ, its square will have, आपका होगे, इसका twice है, यानि कि 3 into 2, 6 0s होगी, ठीक है, तो ये चीज़े, सारे example उतार लो, अपने notebook में, कितनी 0 होगी, मैंने ये सारी चीज़े आपको बता दी, है, उसमें कुछ 18 आपके MCQ होंगे, और फिर 12 question आपके short answer type के होंगे, और 10 आपके fill in the blanks होंगे, उनके लिए, ये जो concept है, ये बहुत important है, जिस बच्चे को ये concept आते होंगे, वो उन 40 के 40 question का answer फटा फट दे देगा, ठीक, क्योंकि इनी के बीच-बीच में से question निकाल के आपसे पुछे जाएंगे, अब ये बहुत important है, ये 100% mark कर लो, ये paper में आए ही आएगा, ये कहता है, how many natural numbers lie between the squares of two numbers, इसका मतलब क्या होता है, देखो, मैं आपको ये कहता हूँ, एक आप 5 का square करो, एक आप 6 का square करो, ठीक है, इनके बीच में आप लिख लो इनके बीच में इतने natural number है और इस question को more than 90% बच्चे गलत करते हैं ठीक है तो आज के बाद आप idea लगा लेना कि आप उन 10% में से हो जो ठीक करते हैं या 90% में से हो ठीक है इनके बीच में कितने natural numbers होंगे जैसे मान लो आपका roll number है 25 आपका roll number कितना है 25 और आपके दोस्त का roll number कितना है 36 ठीक है और teacher ने आपको दूर-दूर बिठा दिया मैद के टेस्ट में आप दुनों के बीच में कितने बच्चे बैठे हैं क्या आप बता नहीं सकते हैं और सारे के सारे बच्चे प्रेजेंट है ठीक है 25 के बाद कून बैठा होगा 26 फिर 27 फिर 28 29 फिर 30 31 32 33 34 और 35 बताओ मिर को यही तो बच्चे आपके बीच में बैठे है न कोई रटवा थोड़ी हो में आपको सारी कि डेटेल में बता रहां हो कि 25 और 36 के बीच में जो नंबर है वो कितने है बच्चे कितने है टेने lumière यह अनलो 25 फिर 29 है उनके बीच में कितने नेचुरल नंबर है 10 नेचुरल नंबर है ठीक है लेकिन मैं कहता हूँ ये आपको करके दिखाने की जरूट नहीं है ये तो छोटा नंबर था 25 36 एक मैं कहा दू 100 और एक मैं कहा दू 459 क्या आप इनको सबको लिखोगे ठीक है आप कोगे लिख तो न 25 माइनस कर देते हैं 36 में से क्या कर दिया उन्होंने 25 थादा है और कह दिते है 25 46 के बीच में 11 बचे बठे लेकिन आपको देख लो उपर जो मैंने डायागरम बनाया है इसमें तो कितने हैं 10 बच्ह Daih आपको किने भी दो नंबर के बीच में नंबर्स निकालने हो तो आपको यह रूल फोलो करना है बीच में इनको नहीं काउंट करना 25 और 36 को ठीक है इनके बीच में कितने बच्चे होंगे 36 में से 25 माइनस करके और 1 और माइनस करना है और 1 और माइनस क्यों करना है मैंने आपको example दे के बता दिया ठीक है आपसे paper में क्या question पुछा जाएगा देखो आपसे paper में question ये आएगा How many How many numbers are there Numbers Are There Between the Between the Scares of Scares of 11 and 12 ये कहता है 11 और 12 के square के बीच में कितने नंबर होंगे मैंने भी क्या बताया 11 का square करो ठीक है कितना होगा 121 12 का square करो 144 यानि कि आपसे पूछा जा रहा है कि 121 और 144 के बीच में कितने नंबर होंगे 121 और 144 के बीच में बीच में कितने नंबर्स होंगे, how many numbers are there between 121 and 144, तो बताओ, इसका answer क्या होगा, आपका answer, सिदा answer रिखा दो, ठीक है, अभी मैंने क्या बताया, बड़े वाले नंबर में से छोटे वाले नंबर तो आपको माइनस करना ही करना है, लेकिन साथ में एक और माइनस करना, लास्ट में जो भी कोशन आपका paper में आज के बाद आएगा, आप answer दे दोगे, paper में आएगा, how many, how many numbers are there, numbers are there between the squares of, between the squares of 9 and 10, 9 और 10 के square के बीच में कितने number होगे, तो बताओ, आप क्या लिखोगे सिदा, answer लिखोगे, ठीक है, आप पहले करके दिखाते हैं, इसको 9 का square कितना होता है, 81, 10 का square कितना होता है, 100, और फिर answer कितना होगा, आपका 100 में से 81, तो minus करना ही करना है, एक और minus कर देना, यान कि 19, 19 में से 1 और minus करोगे, तो आपका answer कितना हैगा, 18 आएगा, ठीक है, यह होगा, लेकिन अगर मानलो ये number ये तो छोटे है, 11, 12, 9, 10, जिनका square आपको याद है, ठ इसा number आजे, फिर उसका हमें square निकालने में टाइम बहुत लगेगा, फिर दूसरा number का भी square निकालने में टाइम बहुत लगेगा, ठीक है, अब मैं इसका आपको second method बताता हूँ, क्योंकि ये जो question आएगा, वो एक number का आएगा, ठीक है, आपको 16 निकर के दिखाना paper में, सि कैसे भी लिखो, तो उसके लिए मैं आपको shortcut बताता हूँ, direct, जैसे माल लो, question 1 क्या था अपना, how many numbers are there, how many numbers are there between the squares of 6 and 7, ठीक है, ये question है, 6 और 7 के square के बीच में, कितने number होंगे, मैं आपको 2 method करके दिखाता हूँ, method 1 में मैं आपको क्या बताया, 6 का square करो, 36, 7 का square करो, 49, answer कितना होगा, बता हो अपना, बड़े number में से छोटा number minus करके, एक और minus कर दो है, 13 minus 1, यानि कि कितना हैगा, 12, ये तो क्या था आपका first method, जिसके मैंने 2 question आपको पीछे भी करवाए है, ठीक है, लेकिन, अब मैं बताता हूँ, method number 2, ये बिल्कुल आसान है, इ ये कितना दे रहा है, आपको 6 और 7 दे रहा है, तो 6 और 7, इन दोनों को क्या कर दो, आप plus कर दो, इन दोनों को क्या कर दो, प्लस और उसमें से 1 क्या कर देना, minus, 13 minus 1, देखो, answer वही 12 नहीं आया, वही देखो, 13 minus 1, यहाँ पर लिखा है, तो फिर आपको square निकालने की, मैं क असान है न, how many, how many numbers are there, how many numbers are there, between the squares of, between the squares of 12 and 13, तो बताओ मेरे को, 12 और 13 के square के बीच में कितने नमबर होगे, पहले आप practice जब कर रहे हूँ न, दोनों method से करो, ठीका, method 1 बताओ, 12 का square कितना होगा, 144, 13 का square कितना होता है, 169, तो आपका answer क्या होता है, फिर इन में, बड़े number में से छोटा minus करके, और एक और minus करने है न, यानि की, 25 में से एक और minus करने है, कितना आगे आपका, 24, लेकिन 24, तो आगे answer, लेकिन मैं क्या करता हूँ अब आपको, second method, second method क्या करता है बताओ, आपका, answer सिदा ही लिखो, जो number आपको दे रखें न, 12 और 13, उनको दोनों को क्या कर दो, add और एक क्या कर दो, minus, 25, 25 में से 1 minus करो, 24, समझा गया, तो ये क्या है, इसका shortcut method है, कितना भी बड़ा paper में question आजे, दोनों को add करके numbers को, और उसमें से एक क्या कर देना, minus, आपका बिलकुल correct answer है, ठीक है, अब next concept, एक perfect square, एक perfect square number, perfect square number कौन से होते हैं, आज lecture दो, आपने start किया था, सबसे पहले मैंने आपको square या perfect square number के बारे में बताया था, 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, जिनको हमने box के इंदर बंद किया था, वो सारे के सारे number क्या होते है, perfect square, कौन से होते बताओ, perfect square number, दिखें दुबारा फिर क्योंकि अब इनका काफी use होने वाला है, कौन से होते है, 1, 2 का square, 4, 3 का square, 4 का square, 5 का square, ऐसे बोल बोल के आप लिखोगे न, आपको पता लगेगा कि ये perfect square number, याद कैसे रखने है, ठीक है, 7 का square हो जाएगा, फिर 8 का square, फिर 9 का square, फिर 10 का square, फिर 11 का, फिर 12 का, फिर 13 का, फ मैं आपको ये कहता हूँ, मैं आपको एक trick बता रहा हूँ, यहाँ पे, उसको आप trick कहलो, याप उसको concept कहलो, ठीक है, concept का मतलब सिदा सिदा रूर ही होता है, mathematics का ही concept है, मैं ये कहता हूँ, 1 है, 1 को आप 1 लिख दो, पहले 2 order number कोन से होते हैं, 1 और 3 होते है, 1, 3, 5, 7, 9, 11, पहले 2 order number का sum कितना होगा, 4 होगा, पहले 3 order numbers को आप add करो, कितना हैगा, answer 9, पहले 4 order numbers को add करना, answer कितना हैगा, 16, पहले 5 order number को add करना, 579 और add कर दो, कितना हैगा, 25, पहले 6 order number को add करना, करई है फेश्ट एक से स्टाट गरना है हमेशा ना इक टोटना पहले साथ ओड़ड़नुबर करो ए noises ciao five seven nine eleven thirteen fifteenerin ये कितना येगा शीक्सटी फॉर पहले नोग नंवर निम्पर को एड़ करना मैं कहता हूं जब भी आप नोटबुक पर प्रेक्टिस करते हैं गब्राया मत करो कि ऐसा क्यों लिखे हम ठीक है लिखो गे तो सारी से आपको क्या है याद हो जाएगी साथ साथ में 11 टाइम ने लगता एक या दो मिनट लगेगी मुश्किल से इसको एड करो कि कितना है आपका 81 आपको कुछ पैटरन न 9 16 25 30 देख लो कोई नंबर बीच में चूटा है कोई भी निचुटा ठीक है यानि मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर आप एक ओर नंबर को एड करेंगे ना तो वन का स्केर आएगा उसका अंसर है ना तो पहले दो और नंबर को एड कर दो के तो फोर और फोर को क्या बोलते ह 2 का स्केर बोलते हैं 9 को क्या बोलते हैं 3 का स्केर यह क्या होगा 4 का स्केर यह 5 का स्केर यह 6 का स्केर यह 7 का स्केर यह 8 का स्केर और यह क्या होता है 9 का स्केर ऐसे आगे भी लिख सकते हैं 10 का स्केर 11 का 12 का 13 का ठीक है तो मैं क्या पताना चाहता हूं आपको कि एक परफेक् इसको लिखा जा सकता है कैसे as the sum of odd numbers उसको कुछ odd numbers के sum के रूप में लिखा जा सकता है जैसे पेपर के अंदर आपका जो question आएगा मैं question बताता हूँ पेपर में question ही आएगा write 49 as the sum of odd numbers यान कि 49 को जो है न वो odd number के sum के रूप में लिखो आपको पता है 49 किसका square होता है 7 का होता है 49 is equal to क्या होता है 7 का square ठीक है यह लिख देना पहले now अब आपको पता है कि 49 जो होता है उसको आप क्या लिखोगे आप कहोगे जी कुछ odd numbers को 1 से start कर लो है न और add कर दो 1 के बाद क्या आता है 3 3 के बाद 5 5 के बाद 7 7 के बाद 9 फिर 11 है न दो दो का gap फिर 13 अच्छा कितने odd number को add करोगे देखो यह 7 का square होता है न तो पहले साथ और नमबर को add करो दो एक तो ती चार पांत छे साथ हो गया और अगर आपको कोई doubt है न आप इनको add करके देख लो इन numbers को add करना 1 प्लस 3 कितना होता है 4 4 प्लस 5 9 9 प्लस 7 16 16 प्लस 9 25 25 में 11 एड़ करोगे 36 और 36 में 13 एड़ करोगे कितना हैगा 49 और 49 आगया ठीक है यह किसका square है 49 7 का तो पहले 7 odd numbers को add कर दो और यह आपके इस question का answer है ठीक है आपको इस तरीके से present करना है आपके solution को question number 2 पेपर में आएगा write 121 as the sum of odd numbers याने की 121 को है न ओर numbers के sum के रूप में लिखो पहले तो आप लिखोगे 121 जो होता है वो किसका square होता है 11 का आप होगे हमारे को कैसे पता लगेगा मैंने lecture के starting में बताया था 26 तक square अगर आपको याद होगे न तो पूरा chapter आपको आसान लगेगा ठीक है क्योंकि पूरे chapter में यूजी ये चीज़े होनी है अचा अब ये 11 का square होता है तो 121 को लिखोगे so 121 is equal to पहला ओर नंबर कहां से start होता है 1 फिर उसके बाद 3 फिर 5 फिर कितना होता है 7 फिर 9 फिर 11 फिर 13 कितने होगे 7 होगे कितने लिखोगे बताओ 11 ओर नंबर लिखने ठीक है 11 तक नहीं लिखने कई बत्से यहां तक लिखे छोड़ देंगे 11 तक पता ना इन सभी का सम एड़ करके देखो क्या 121 आएगा बिल्कुल नहीं आएगा क्योंकि 13 तक लिखते है तब आता है 49 तो 11 नंबर लिखने काउंटिंग में 1 2 3 4 5 6 7 फिर कितना आता है 15 फिर कितना होगे 17 9 होगे फिर 19 और फिर कितना था आपका 21 इस तरीके से आपको लिखना है ठीक है अब आपको कोई समझा आएगी नहीं जैसे कोशन यह आजए आपका राइट दी या राइट 196 as the sum of as the sum of old numbers यान की 196 को old numbers के sum के रूप में लिखो तो solution में पहले आप क्या लिखोगे we know that आपको पता है या हम जानते हैं कि जो 196 होता है वो किसका स्केर होता है बताओ 14 का होता है ना 14 का स्केर होता है तो आप 196 को फिर क्या लिख सकते हो बताओ आपका होगे जी पहले 14 old numbers को add कर दो तो वो उनका जो sum है ना वो 196 ही आएगा ठीक है लिखके देखें एक्जाम में यह कुशन आएगा तो 196 is equal to 1, 2 है ना 3 के बाद 5, 7, 9 कई बच्चे छोड़ देते हैं बीच में छोड़ना नहीं है बिल्कुल ध्यान से लिखना है कोई जल्दबाजी नहीं करने ठीक है 20 फिर 15 आएगा फिर कितना आएगा आपका 17 फिर 19 फिर 21 फिर 23 फिर 25 फिर 27 अब बच्चे सोचें बही मानलो आपने यहां तक लिख दिए एक बार काउंट करके देख लो मानलो आपके 10 होगे है ना फिर यहां पे आप क्या लगा दो ऐसे लाइन लगा दो 11 12 13 14 कोई बड़ी बात थोड़े है 14 नंबर को अगर आपको काउंट करना हो तो कोई बड़ी बात है नहीं इस तरह से आप बहुत ही आसानी से लिख सकते हो तो यह कॉशन बहुत ही इंपोर्टन है पेपर में दो या ती नंबर का कॉशन 100 परसेंट यह आए आएगा ठीक है प्रेजेंटेशन कैसे करनी है वो ऐसे करनी है यानि कि सिदा यह मतलिक दना 49 इक्वल तू दिस नहीं लिखके करते हैं how to find the square of any number without actual multiplication आप बताओ मेरको square का मतलब क्या होता है जैसे मैंने आपको कहा कि 5 का स्केर निकालो आपने का सरफ फाइव को दो रवार म्लुटिप्लाई करतो 25 मैंने कहा 12 का स्केर निकालो आपने कहा है 12 इंटो 12 और किसी बच्छे को स्केर याद निया तो वो क्या करके देखेगा 12 को 12 से मल्टिप्लाई करेगा 12 से 24 12 वान्जा 12 और वो यानि कि मेरा कहने का मतलब यह आप किसी भी नंबर का स्केर निकालना हो आपको याद ना आए मान लो तो उसको दो बार क्या करने ना मल्टिप्लाई करने चोटे बच्चों कि तरह हो जाएगा यानि कि यह तो हमने क्या किया है यानि कि हमने मल्टिप्लाई का सहरा लिया है अगर हमें मल्टिप्लाई भी नहीं करने आती यह वाली तो फिर हम स्केर निकालने सकते किसी नंबर का है न हमने एक्चुल मल्टिप्लिकेशन जो बच्चे को फर्स्ट सेकिंड क्लास में सिखा दी जाती है उसकी हेल्प लेके हम 122 को 122 से क्या कर दो, multiply, देखो करो, 122 और 122, 122 को 2 से करेंगे 244, फिर 2 से करेंगे 244, फिर 1 से करेंगे 122, यही होता है, 4, फिर 8, फिर 8, फिर 4, फिर 1, तो कितना आगे आपका, 14884, यह आगे न, लेकिन यह कैसे निकाला हमने, actual multiplication करके, बिना multiply करके, हमने अभी तक square निकाल है, लेकिन अब paper में आपका जो question आएगा, वो ऐसे थोड़े देगा, कि आपसे multiply करवाएगा, वह multiply तो second class के बच्चे का काम है, तो 8th class में आपको क्यों देना चाहता है, वो नहीं चाहता है, कि आप multiply करके square निकालो, वो कहता है, without actual multiplication, बिना multiply करे, आपको होगे ठीक है, 26 का उसने square दे दिया, तो हम लिख देंगे 26 into 26, और हमें तो याद है, 26 का square लेकिन नहीं, यह तो याद है, उसको कैसे पता लगेगा, कि आपको याद था, यापने rough work में 26 into 26 करके देखा है, यह भी तो करके देख सकता है, कोई बच्चा rough work में, तो आपको एक process के तहत बताना है कि नहीं, हमें ना तो याद था, ना हमने multiply करके देखा, बलकि जैसा आप पूछना चाते थे ना, हमसे जानना चाते थे, हमने उसी method से करके दिखाया, ठीक है, अब आप कोगे, फिर हमारे को भी बता तो, वो method भी है, क्या वो method, मैं आपको पहले formula लिख वाता हूँ, मैंने आपको factorization method बढ़ाया है, ठीक है, chapter number 9, chapter number 14, दोनों के अंदर एक formula मैंने आपको बताया था, a plus b ka whole square, क्या होता है, a square plus b square plus 2 a b है ना, और फिर क्या होता है, a minus b ka whole square, अगर minus आजे बीच में, तो पहली दो टरम तो plus रहेगी, ये क्या होजेगी, minus है ना, और एक तीसरा formula होता ह है, a square minus b square का, वो क्या होता है, a plus b into a minus b, और मैंने आपको कितनी बार ये बताया है, कि ये तीन formula जब तक आप math पढ़ोगे ना, जिंदरी में आपका पिछा नी छोड़ने वाले, ठीक है, तो ये तो पूरे maths की क्या है, life line है, याना की, life line का मतलब जैसे oxygen हमारे लिए जरूर करना है, तो बस इन पहले दो का हम यूज करेंगे, और उसका हम square निकाल देगे, जैसे माल लो, आपको कोई कहे कि 12 का square निकालो, हमें तो याद है 12 का square कितना होता है, 144 होता है, लेकिन मैं इस formula से निकाल के दिखाऊंगा, आपको, 12 को है ना, तो ऐसे number के sum के रूप में लिख सकते हैं, और इसका क्या कर दो, अब square कर दो, अब देखना, ये क्या बन गया, ये A है, और ये number क्या है, आपका, B है, ये A प्लस B का whole square, इस form में बन गया, ये है ना, पहले वाली form, क्या formula होता है, फिर इसका बताओ, पहले वाले number का square, यानि की 10 का square, प्लस, दूसरे अब आप इसको solve कर लो, बस plus minus करके, 10 का square कितना होता है, 100, 2 का square कितना होता है, 4, ये कितना होता है, 2, 2, 4, और 4, 10 कितना होता है, 40, तो 100 plus 4 plus 40 कितना होता है, 144, देखो, क्या हमने कोई multiplication का सहरा लिया, आपको जी बिल्कुल नहीं लिया, हमने क्या किया, formula लगाया है, और formula की help से निकाला है, ठीक है, bracket में लिखो के आप, because, ये because का symbol होता है, mathematics, because, a plus b whole square equal to a square plus b square plus 2, अगर आपको पूरे marks लेने हैं, तो सब कुछ examiner को दिखाओ, आपने ये जो किया है, ऐसा ये क्यों किया है, आप लिख रहे हो, because, this is the formula in mathematics, ठीक है, इतना लिख देना, examiner आपसे पूर आपको दो नमबर भी लेंगे, ठीक है, अब मैं आपको कुछ और square निकाल के दिखाता हूँ, जैसे मानलो मैं आपसे कहूँ, find the square of, find the square of 102 without actual multiplication, without actual multiplication, multiply तो करनी निया, ठीक ना, exam में अगर question आएगा, तो आप ये मानलो, कि multiply के बिना ही आपसे वो करवाना चाहता है, तो फिर कैसे करेंगे, बताओ, 102 का आपसे square पूछ रहे है, उसे square, तो 102 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 100 प्लस में 2 लिख दू, आप फॉर्मॉला बन गया, वोई A प्लस B का whole square, क्या लिख सकते हो, A square, plus B square, plus 2 तो लिखना ही लिखना है, दो bracket लगा दो है, into first number यानिकी 100, second number यानिकी 2, आप देखो कितना आसान होगा है, सिर्फ आपको, 100 का square कितना होता है, रफ में करके देखो, 100 into 100, 1 into 1 कितना होता है, 1 और 4 0 लगा दो है, यानिकी 10,000, और 2 का square तो सभी जानते है, 4 होता है, 224, और 4 को 100 से multiply करोगे 400, अब इसमें गलती मत कर देना, 10,000, पर 100 प्लस, ये कितना होता है, 404, इनको रफ में add करके देख लेना, अगर नहीं add करना आता, तो शरम मत करना, यानिकी गलती नहीं करनी पेपर में बस ठीक है, ऐसे, तो कितना आएगा, 10404, ये इस question का क्या है, आपका answer है, ठीक है, और फिर भी अगर आपको verification करनी होना, अगर आपको अपनी multiplication प 4, ताकि पेपर में अगर दो नंबर का या तीन नंबर का question आगया, एक 10-15 second आपकी फाल तू लगेगी, लेकिन आपको कम से कम confidence होएगा, कि हमने जो answer निकाला है, वो बिल्कुल क्या है, correct निकाला है, ठीक है, फिर second question मानलो आपसे paper में पूछा जाए, find the, find the square of, कितना भी ब बात नहीं है, कितने कभी square पूछले, वो हम पकी बात है, उसको निकाल के दिखा देंगे, ठीक है, उसको satisfy करना जरूरी है, तभी हमारे को number देगा, 87 का square, अभी मैंने क्या बचाए था, 87 को है न, दो ऐसे parts में break कर लो, जिसके एक number के पिछे 0 आती हो, ठीक है, और दूसरा number कोई छोटा होगा, वो क्या होगा, 80 प्लस में 7, अच्छा कोई बच्चा फालतू दिमाख लगाए, वो कहेगा, 70 प्लस में 17 में तो लिख सकते है, मैं कहता हूँ, लेकिन आपको फिर इसका भी square करना पड़ेगा, और इसका भी, आप पताना, 7 का square करना आसान है, या 17 का आस 2 लिखो, फिर 2 bracket लगाओ, एक bracket के अंदर first number और एक bracket के अंदर second number, अब इसको क्या कर लो, solve कर लो, 80 का square कैसे करोगे देखो, रफ में करके देखा करो, 8, 8 जा कितना होता है, 64, 1, 2, 2, 0 लगा दो, इसका square कितना होगा, 49, ये कितना होगा, आपका देखो, 2 into 8, 8 into 2 कितना होता ह 16, 16, 7 जा कितना होता है, 112 और एक 0 लगा दो है, 112 और एक 0 लगा दो, अच्छा, अब इनको क्या करना है, इनको add करना है अपने को, इसको add करोगे, इसके साथ कितना हैगा, 11 और 69 आएगा, तो देखो, अरफ में add करके देखो, 6400 और 11, 69 को, तो ये कितना आगा आपका, 75, 69, अंसर आगा, 75, 69, और अगर आपको, बिल्कुल sure होना है कि अमारा अंसर सही है, ये अगलत है, तो 87 को 87 से, मल्टिप्लाइ करके देख लो, 7, 7, 49, carry 4, 8, 7, 56, और 4, 60, 8, 7, 56, carry 5, 8, 8, 64, 69, तो ये कितना होगा, आपका देखो, ये 9 यहापे आएगा, 9, फिर 6, 9 और 6, 15, और ये 7, 75, 69, और ये भी कितना है, 75, 69, इसका मतलब हमारा अंसर क्या है, बिल्कुल, correct है, 100% correct है, तो इस तरीके से मैं आपको बता दिया, कि बिना multiply का सहरा लिए भी, हम कितने भी बड़े नंबर का square निकाल सकते है, तो ये concept भी आई थिंग, आपका clear होगा होगा, पेपर में क portion आएगा, तो हमारा छोटे गानी ठीक है, अब ये तो सारी कि सारी कहानी क्या थी, देखो, square निकालने की, अभी तक हमने square root के बारे में नहीं पढ़ा, chapter का क्या नहीं है, square and square root of a number, यान कि squares and square roots of a number, किसी number का square निकालना, और उसकी क्या-क्या प्रोपर्टी होती है, वो हमने सारी चीख लिए, लेकिन अब दूसरा जो topic है, इस पूरे chapter का, वो है square root, ये अलग चीज़ है, ठीक है, अब आप square root निकालना चीखोगे, square root of a number, square root of a number, अब मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ, ठीक है, पहले तो आप square root का symbol याद रख लो, symbol, जैसे देखो, छोटी क से बच्चे को चीखाया जाता है, ये किसका symbol होता है, plus, ये minus, ये multiplication, ये division है ना, तो symbol तो आपने को याद रखने ही पढ़ते है, square root का symbol क्या होता है, ये वाला, दो तिन बार बनाओ, ये और फिर ये, ठीक है, ये क्या होता है, square root of a number, आप है ना, मैंने जो आज के lecture में सबस जाता है, कितना होता है, जाता होता है, सिक्स का, स्केर, जाता होता है,aker broke 25, तẽ six का, three,ять का स्केर, कितना होता है, six, nine, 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 one camera, ये सारे बाते तो आपको याद ये ठीक है, इसी तरह से आरे 26 तक आप क्या निकाल सकते है, square लिख सकते हो, ठीक है अब आपसे पेपर में बता है क्या question पुछा जाएगा आपसे पुछा जाएगा कि यह जो answers है यह वाले हमने किसी भी नंबर का square किया और square करके जो answer आया आपसे पेपर में पुछा जाएगा इन answers का क्या बता हो square नहीं square root क्या बता हो square root तो पेपर में question कैसा आएगा देखो question आप से पुछा जाएगा find the square root of find the square root of 49 पहले तो मैं आपको क्या बता रहा हूँ सिर्फ ये बता रहा हूँ कि square root का meaning क्या है फिर मैं इसके आपको तीन method बताऊँगा कि paper में अगर ये question आएगा तो फिर इनको तीन में से कोई method रगा कि हम कैसे solve करें या फिर examiner बोलेगा कि इस method से करो तो फिर तीनों method सिखाँगा मैं तो आपको 49 का square root क्या होगा आप बस मिर को ये बता दो मन में सोच के कि 49 किस number का square होता है क्योंकि मैंने आपको क्या बताया थे 26 तक square आप tips पे learn कर लो है ना आपके दिमाग में आएगी कि 49 तो 7 का square होता है तो बस इस question का जो answer होगा ना वो कितना होगा आपका 7 होगा आपको क्या निकलना है square root देखो 49 का है यह रहा 49 इसके इसके सामने कौन सा नंबर है 7 है तो इसका answer कितना होगा 7 लिखोगे कैसे लिखोगे कैसे how to write paper में कैसे लिखोगे मानलों दो नंबर का question आ गया how to write ठीक यह कैसे लिखोगे तो देखो square root का symbol क्या होता है बताओ square root का symbol मैंने बताया यह यानि कि आप लिखोगे square root of square root of 49 is equal to 7 49 को 7 के equal नहीं लिख रहे आप 49 के आगे भी कोई आपका sentence है ठीक ना यह पूरा sentence है यह की square root of 49 can be written as 7 लेकिन इतनी बड़ी language को लिखने की बजाए हम इसको short form में लिख सकते है 49 लिखके और इसके उपर क्या लगा दो यह symbol लगा दो ठीक है और इसका अंसर कितना होगा आपका 7 इसका मतलब पता है क्या होता है इसका मतलब यही होता है language की form में यान की यह mathematics की language में लिख दिया और यह English की language में लिख दिया क्या square root of 49 अगर इसको इतना बड़ा नहीं लिखना चाहते mathematical language में लिखना चाहते हो तो बस इतना लिख दो 49 लिखके इसके उपर square root का simple लगा दो और अंसर कितना एक आपका 7 ठीक है इसका भी तो यही मतलब होता है कि 2 और 3 का क्या है यह sum है ठीक है अंसर इसका भी क्या आएगा 5 आएगा तो इसी English की statement को अगर mathematics की form में लिखना हो तो इसको बहुत छोटा करके हम लिख सकते है ठीक है पेपर वाला यह नहीं चाहता कि आपने निकाला कैसे है पेपर वाला बस अंसर चाहता है कि इस question का अंसर बतादो मेरे को direct ठीक कैसे भी बताओ आप find the square root of 144 पेपर वाला कहता है आपको 144 का आप मेरे को square root बताओ आप याद करो 144 किस नंबर का square होता था आपने याद कर दिया 12 का होता था है आप क्या लिखोगे square root of आप लिखोगे square root of 144 is equal to 12 that implies that implies का मतलब होता है इसी चीज को हम एक दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं कैसे 144 लिखके इसके उपर किसका सिंबल लगा दो square root का और इसका answer कितना हैगा 12 ठीक है बस ये इस question का answer है आपको इतना सागर एक नंबर में ये question आता है तो आपको ऐसे solve करना ठीक है थर्ड question में आपसे पूछता हूँ find the square root of हम इतने सारे example लेके चीजों को सिखेंगे ना कि आपका भी भूलोगे नी find the square root of 324 आप बताओ मेरे को मैंने क्या बता है था 26 तक के square आपको याद होने चाहिए ठीक है क्या लिखेंगे हम square root of 324 is equal to 324 किसका square होता था सभी बच्चे बोलेंगे 18 का होता था है तो कि आपको याद है 18 का square 324 होता है अच्छा कुछ बच्चे आप सोच रहे होंगे कि अगर ये याद नहीं हो हमारे को मान लो 26 तक के square तो क्या फिर हम पेपर में ये question solve नहीं कर पाएंगे मैं कर पाओगे आपको याद नहीं भी होगा तब भी कर पाओगे लेकिन याद होगा ना तो आपके दो फायदे होगे एक तो आपका अंसर कभी गलत नहीं होगा दूसरा आप तुरंत उसका अंसर दे दोगे क्योंकि टेपर वाले को शिरफ ये answer ये 18 उसको ये मतलब नहीं है आपने कैसे निकाला है लेकिन जिस बच्चे को याद नहीं होगा तो वे formula लगा के method लगा के उसको निकालना पड़ आपको क्या है याद हो जाएंगे इतना ही तो काम करने है और एक साल नहीं आपके आणे वाले लगाता तीन सालों में कार मैंने 10th क्लास जब तक आप पास नहीं करोगे तब तक ये चीज़े आपके पिच्छा निचोटे कि ठीक है अच्छा दूसरी लेंगिज में क्या लि आज के लेक्षर में आपको क्या है सारी की सारी दो स्केर की प्रोपर्टी बता दी परफेक्ट स्केर नंबर क्या होते हैं इवन नंबर का स्केर इवन होता है और नंबर का स्केर ओड़ होता है किसी नंबर का अगर हम स्केर करें तो उसके अंसर में यूनिट डिजिट क्या आएगा उसके अंसर में कितने जीरो आएगी ठीक है यह सारा कुछ हमने सिखा और फिर हमने सिखा कि किसी नंबर का स्केर रूट अगर हमें निकालना हो तो उसका मिनिंग क्या होता है और अंसर क्या होगा अब अगले लेक्षर में आपको स्केर रूट की पूरी कहानी है method of repeated subtraction फिर आपको आता है prime factorization method और फिर आपका अथा long division method वेपर में आपको तिनो में से कहा जा सकता है कि इस method का यूज करके इस का क्या निकालो स्केर रूट निकालो इसलिए मैं आपको सम्झागा कि तिनो के तिनो मेथर आपको आने जरूरी है ठीक है और बिलकुल आसा में बाई बाई टेक केर